अब दिल्ली के साथ साथ वाराणसी में भारत के कारपेट उद्योग को, हमारे बुनकरों को, डिजाइनरों को, व्यापारियों को अपना कौशल, अपने उत्पादन दुनिया के सामने दिखाने का अवसर मिल रहा है। साथियों, मुझे खुशी है कि जिन लक्ष्यों को लेकर के दीनदयाल हस्तकला संकुल का निर्माण किया गया था, उन लक्ष्यों की तरफ हम तेज गति से बढ़ रहे हैं। ये इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये क्षेत्र बुनकरों का, कारपेट उद्योग का हब है। यहां देश के हस्तशिल्प से जुड़े करीब 1/4 बुनकर, श्रमिक और कारोबारी बहन भाई रहते हैं। वाराणसी हो, भदोही हो, मिर्जापुर हो, ये कारपेट उद्योग के सेंटर रहे हैं। और अब पूर्वी भारत, ये पूरा क्षेत्र देश के टेक्सटाइल एक्सपोर्ट का भी global hub बन रहा है।